So friends now we will see energy equation and specific energy. तो एनर्जी इक्वेशन और स्पेसिफिक एनर्जी की इक्वेशन हम लोग देख रहे हैं। सपोज बात करें कि भाई हमारे पास ये कोई चैनल बेड है, ठीक है, और डेटम से इसके एक फर्स्ट सेक्शन की हाइट जेड वन है, डेप्थ जो है depth of flow Y one है और वेलोसिटी हेड है V one square upon two G. ऐसे सिमिलरली सेकंड सेक्शन में Z one Y two plus V two square upon two G, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम बर्नौली इक्वेशन यूज़ करें तो हम कुछ ऐसे लिख देंगे Z one plus Y one plus V one square upon two G is equals to Z two plus Y two plus V two square upon two G, ठीक है। अब बात करें कि भाई चैनल अगर हॉरिजॉन्टल है, है ना, हॉरिजॉन्टल है और फ्रिक्शनलेस है, तो ये दो एजम्पशन हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके बेस पे हमारे पास क्या है, ये जेड वन और जेड टू दोनों कैंसिल हो जाएंगे, ठीक है, बोथ आर इक्वल। हमारे पास इक्वेशन क्या बचेगी, Y one plus V one square upon two G is equals to Y two plus V two square upon two G. यही जो Y plus V square upon two G है, दिस इज़ द इक्वेशन, ठीक है, this is the equation of specific energy. ये स्पेसिफिक एनर्जी की इक्वेशन है दोस्तों, है ना। और ये ओपन चैनल फ्लो में इतनी यूज़ होती है, बहुत यूज़ होती है, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा यूज़ होती है ये ओपन चैनल फ्लो में। आपको ध्यान रखना है, याद रखना है, y plus V square upon two G is the specific energy और we can say energy equation, ठीक। अब उसके बाद एक चीज़ और हम लोग यहाँ पे समझ लेते हैं, एक होती है हाइड्रोलिक ग्रेडियंट लाइन और एक एनर्जी ग्रेडियंट लाइन। तो ओपन चैनल फ्लो के केस में जो चैनल का जो फ्री सरफेस है, ठीक है, the free surface of channel representing the hydraulic gradient line, H G L को रिप्रेजेंट करता है इसका फ्री सरफेस, ठीक है। तो ये जो फ्री सरफेस है यही किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, हाइड्रोलिक ग्रेडियंट लाइन को, ठीक है। तो हाइड्रोलिक ग्रेडियंट लाइन जो हमारी हो जाएगी, ये हो जाएगी ये चैनल का जो फ्री सरफेस है, ये हो जाएगी हमारी हाइड्रोलिक ग्रेडियंट लाइन, ठीक। अब इसके बाद बात करें जो वेलोसिटी हेड्स के पॉइंट को कनेक्ट करती है जो लाइन है ना, वो ये लाइन है हमारी। इस लाइन को हम लोग क्या बोलते हैं भाई, इस लाइन को हम लोग बोलते हैं एनर्जी ग्रेडियंट लाइन, ठीक है। So the line connecting the points of total energy is called energy gradient line, ठीक है। तो ये हो गई हमारी एनर्जी ग्रेडियंट लाइन, और जो वेलोसिटी हेड के पॉइंट्स को कनेक्ट कर रही है एक्चुअल में वो एनर्जी ग्रेडियंट लाइन, और जो फ्री सरफेस है चैनल का, है ना, चैनल का जो फ्री सरफेस है वो हो जाएगा हमारा क्या, हाइड्रोलिक ग्रेडियंट लाइन। तो इतना हम लोगों ने डिस्कस किया, हमने डिस्कस किया स्पेसिफिक एनर्जी क्या होती है, हमने डिस्कस किया हाइड्रोलिक ग्रेडियंट लाइन क्या होती है इसमें, और एनर्जी ग्रेडियंट लाइन क्या होती है, ठीक है। अगर आपको नोट्स चाहिए तो आप सर्च करो EIQ open channel flow hand written notes, आपको मिल जाएगा वहाँ से डिटेल्स कि आपको ये नोट्स कैसे लेने हैं, है ना। Thanks for watching friends.